जय हिंद एवरीवन, आपका फिर से स्वागत है Patriotic IAS में। ये है हमारा IAS/PCSwala Daily Current Affairs। आज हमारे पास सात टॉपिक है जिसपे हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। आज हमारे पास ज़्यादा टॉपिक जो Prelims से डोमिनेटेड है, जैसे कि हमने देखा कि गुड़ी पाडवा है तो ये Prelims से स्पेसिफिक है, आर्ट एंड कल्चर से एसोसिएटेड है। एंड हिग्स बोसान पे जो बेसिक साइंस जानेंगे ये भी Prelims से ही एसोसिएटेड है। जो हमारा उगाड़ी स्टडी करेंगे ये भी दोनों रिलेटेड है। हिंदू न्यू ईयर जो first day of the new year है उससे एसोसिएटेड है और ये भी Prelims से ही रिलेटेड है। Then we will study that the climate crisis is not gender neutral. यहाँ पे आके मेंस स्पेसिफिक होगा और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे ये बात कर रहा है कि जो क्लाइमेट का इंपैक्ट है, ऐसा मत सोचिए कि मेन एंड वीमेन पे सेम इंपैक्ट आ रहा है, वीमेन को ज्यादा झेलना पड़ रहा है। और जो वल्नरेबल कास्ट है, जो वल्नरेबल ग्रुप है, मार्जिनलाइज सेक्शन है, उस पे जो इसका कहर है वो ज्यादा है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि वीमेन्स का जो पर्सपेक्टिव है यहाँ पे जेंडर का, उसके पर्सपेक्टिव से Mains स्पेसिफिक डिस्कस करेंगे। एक Mains Practice Questions भी करेंगे, इसका आंसर लिखेंगे, अप्रोच देखेंगे जिससे कि थोड़ा हमें Mains का आइडिया हो। ओके, नेक्स्ट आर्टिकल होगा a distinct right on the climate change and species protection. Again MC Mehta case चल रहा है, वहां पे बात आई है कि जो हमारा क्लाइमेट चेंज के कारण जो इंपैक्ट आ रहा है निगेटिव, उसको हम जो आर्टिकल 21 है, right to life and right to health, उसके अगेंस्ट में ला रहे हैं और उसमें आर्टिकल 29 का पार्ट बना रहे हैं। क्योंकि जो राइट टू हेल्थ है अगर वो इंपैक्ट हो रहा है तो राइट टू लाइफ इंपैक्ट होगा। और राइट टू हेल्थ क्यों, हेल्थ क्यों इंपैक्ट हो रहा है? क्योंकि क्लाइमेट चेंज हो रहा है। क्लाइमेट चेंज के कारण एक सिंपल सा एग्जांपल देखिएगा, हीट वेव का है, हीट वेव का इंपैक्ट हो रहा है हेल्थ पे, डेथ हो रही है, that's why it is the associated with the right to life, क्योंकि डेथ हो रहा है and it's threatening the right to life, हमारी जिंदगी को ये खराब कर रहा है और हेल्थ को भी खराब कर रहा है। That's why we are asking it under the article 21, right to life and the liberty. Okay, so again it will be for the Mains specific. Gross mismanagement on the TB drug shortage. यहाँ पे देख रहे हैं कि टीबी एलिमिनेशन प्रोग्राम चला रहे हैं नेशनल लेवल पे, लेकिन जो मेडिसिन चाहिए वो हम प्रोवाइड नहीं करा पा रहे हैं। यहाँ पे क्रिटिसिज्म है कि अपने आप को हम pharmacy of the global south बोल रहे हैं। हम कह रहे हैं कि दुनिया को हम मेडिसिन प्रोवाइड कर रहे हैं, दुनिया पर्टिकुलरली जो डेवलपिंग कंट्रीज है, लेकिन अपने ही लोगों को हम टीबी का मेडिसिन रेगुलर नहीं प्रोवाइड कर रहे हैं और इससे स्थिति और बिगड़ जा रही है। जो मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट टीबी है वो हो जा रहा है, उसमें बचने के चांसेस बहुत कम होते हैं, डेथ का नंबर ज्यादा होता है। तो अगेन ये Mains स्पेसिफिक हो जाएगा। जीएस पेपर 2 में जो हेल्थ सेक्टर आता है उसका एक काफी अच्छा एग्जाम्पल होगा, यहाँ से दो तीन पॉइंट सटीक हम लिख सकते हैं। ओके, लास्ट होगा the corridor of Kolkata bypass urbanism. यहाँ पे बात हो रही है कि अर्बनाइजेशन का थ्री फेज की बात हो रही है।
सारे अर्बन एरिया का मैक्सिमम सिमिलरिटी है, जो इश्यूज है, कंजेशन है, स्लम एरिया का है। वही बात हो रही है कि ये स्थिति कोलकाता में भी था, हमने सुधारने की कोशिश की, स्थिति और बिगड़ गई है। तो यहाँ पे इसके बारे में थोड़ा सा हम देखेंगे क्योंकि ऑलरेडी अर्बनाइजेशन पे हमने काफी कुछ किया है। तो let's start with the front page. जो फ्रंट पेज है पॉलिटिकल न्यूज है, Mahavikas Aghadi seal poll pact into the Maharashtra. Poll pact हुआ है कांग्रेस, शिवसेना एंड एनसीपी शरद पवार के अंडर में। शिवसेना जो है वो उद्धव ठाकरे की पार्टी है, वो महाविकास अघाड़ी की पार्ट है, जो इंडिया ब्लॉक है उनके ओवरऑल ये पार्ट है। कि क्या सीट शेयरिंग है? सबसे ज्यादा सीट जो शिवसेना उद्धव ठाकरे का ग्रुप है, फैक्शन है, उसको मिला है, 21 सीट पे ये लड़ रहे हैं। एनसीपी को 10 सीट पे लड़ने को मिला है और कांग्रेस को 17 सीट पे म-, मिला है। लेकिन ये माना जा रहा है कि कांग्रेस के लिए कहीं ना कहीं यहाँ पे एक तरीके से स्ट्रॉन्ग ग्राउंड पे नहीं ये निगोशिएशन हुआ है, क्योंकि ग-, कांग्रेस का जो स्ट्रॉन्ग होल्ड था कुछ एरिया में, जैसे कि भिवंडी था, वो इनका काफी, अ, इंपॉर्टेंट एरिया माना जा रहा था। जो इनका एरिया है सिंगोल, वहां पे ये काफी स्ट्रांग थे, वहाँ वो सीट इन्होंने छोड़ दिया है। और वहां पे ये सिंगाली, सिंग, सिंगाली में ये सीट कांग्रेस ने छोड़ दिया है, ये शिवसेना उद्धव ठाकरे, अ, के ग्रुप को मिला है। तो Bhiwandi, the NCP announce its candidate even though the Congress wanted to contest on in. तो ये सब चीजें हैं। तो ओवरऑल यही है, अ, एक तरीके से, एक तरीके से ये पॉलिटिकल न्यूज है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। देखते हैं आगे क्या डेवलपमेंट हो रहा है। ये जो पिक्चर है ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे जो रिप्रेजेंट कर रहा है वो है Gudi Padwa. Okay, Gudi Padwa, how it is associated with, this is the beginning of the Maratha, Marathi new year. अब मराठी न्यू ईयर जो बेस्ड है वो लूनी सोलर पीरियड पे है कि जो, जो सन है वो रिवॉल्व करता है, वो रिवॉल्व नहीं करता है, वो रिवॉल्व करता है अक्रॉस द यूनिवर्स, लेकिन उसको रिवॉल्व करता है अर्थ, अ, अर्थ को रिवॉल्व करता है मून। तो इन सब पीरियड पे देख को एक साथ देख के हम जो, अ, फर्स्ट जो रोटेशन होता है आफ्टर पीरियोडिक रोटेशन, उसको हम हिंदू न्यू ईयर के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, गुड़ी पड़वा के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। और इसकी क्या खासियत है थोड़ा वन बाय वन देख लेते हैं। ये कहाँ मनाया जाता है? मेन जो सेंटर है महाराष्ट्र है, लेकिन गुज-, Goa, part of Karnataka, Andhra Pradesh and Telangana में भी ये मनाया जाता है। ओके, ऑलरेडी हमने देखा कि न्यू ईयर है according to the lunisolar Hindu calendar and it is celebrated on the month of the Chaitra month. जो हिंदू कैलेंडर है उसमें चैत्र मंथ आता है, this is the first month of the Hindu calendar. लेकिन जो जॉर्जियन कैलेंडर है उसमें ये मार्च एंड अप्रैल के बीच में आता है। अभी तो अप्रैल चल रहा है तो अभी ये सेलिब्रेट किया जाता है।
मेन इसका जो सिंबल है उसका एक जो कपड़ा होता है that is very bright and this is hoisted on the bamboo. So this is known as the Gudi. Gudi यही है, यही सेंट्रल जो इसका मेन सिंबल है वही है। This is the, this is the celebration symbolize the victory and the victory of what? The a, uh, victory of the good over the evil. Okay, so here it will bring the good luck and it will herald the prosperity at it is considered. Main area क्या है सेलिब्रेशन का? रंगोली बनाया जाता है, जैसे कि हम देखते हैं ट्रेडिशनल अटायर है, people dress into the traditional attire. जो स्पेशल फूड है वो स्वीट फ्लैट ब्रेड है, इसको पूरण पोली कहते हैं, पूरण पोली। ओके, सो पूरण पोली याद रखिएगा, पूरण पोली किसमें बनाया जाता है? ओके, एंड श्रीखंड, श्रीखंड क्या है? Sweet and yogurt. Okay, so the main celebration of the Gudi Padwa is based on all this symbol and all these different type of the rituals and food that is associated with it. Puran Poli, Puran Poli and special food Shrikhand, sweetened yogurt. Okay, so this is all about from the this news article. एक और न्यूज आर्टिकल फ्रंट पेज पे ही है हिग्स बोसॉन से रिलेटेड, जो इसके डिस्कवरी किए थे पीटर हिग्स, उनका डेथ हो गया है। तो इसको जानना जरूरी है कि why, what is the Higgs boson. Higgs boson क्या है? एक फंडामेंटल पार्टिकल है। पहले ये जानिए, this is the fundamental particle within the standard model of the particle physics. तो जो पार्टिकल फिजिक्स का प्रूफ था वो इसी पार्टिकल के डिस्कवरी से हुआ और इसीलिए इसको गॉड्स पार्टिकल कहते हैं, क्योंकि ये बताता है कि चीजों में मास कहाँ से आता है। अभी तक हम नहीं जान पा रहे थे मास, अब जो मास होता है किसी भी एलिमेंट का वो कहाँ से आता है। हमें लगता था कि भगवान ने बनाया, तो हमें तब तक नहीं पता था, लेकिन गॉड्स पार्टिकल ने ये बताया कि नहीं, there is the Higgs field, और वो हिग्स फील्ड से जितने भी पार्टिकल इंटरेक्ट करते हैं उनके पास मास होता है, और जो इंटरेक्ट नहीं करते उनके पास मास नहीं होता है। जैसे कि लाइट, लाइट इंटरेक्ट नहीं करता है तो मास नहीं होता है। ओके, इसका जो स्पीड होता है अगर मास इसके अंदर है तो लाइट से कम होता है, ये चीज याद रखिएगा। ओके, इसका जो एक्सपेरिमेंट हुआ था वो सोर्न, जो European organisation for the nuclear research है वो हुआ था, वहां पे हुआ था, जिनेवा में है, स्विट्जरलैंड में, तो इसको याद रखिएगा। And, uh, this particle gives the fundamental of the how the mass is acquired by the different element and the different particle. So you should remember. Other important news again यहाँ पे पॉलिटिकल न्यूज है कि जो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल, उनको बेल नहीं मिला है, हाई कोर्ट ने रिजेक्ट किया है फिर से। दूसरी चीज है कि जो बीजेपी के जो लीडर है राजीव चंद्रशेखर, जो यूनियन मिनिस्टर भी हैं, उनके खिलाफ ईसी ने सीबीडीटी से पूछा है कि उनका जो फॉर्म भरा गया है affidavit of the Rajeev Chandrasekhar, इसको एग्जामिन करने के लिए बोला गया, बोला गया कि कुछ मिसमैच है, तो आप चेक करके बताइए कि ये सही है कि गलत है।
जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज है वो उगाड़ी सेलिब्रेशन है। अगेन ये न्यू ईयर है, हिंदू न्यू ईयर, और ये जो रीजन है वो बदल गया। जो पुराना हमने देखा था गुड़ी पड़वा, वो कहाँ पे था? महाराष्ट्र में था। और जो उगाड़ी है वो तेलंगाना, कर्नाटका एंड आंध्र प्रदेश वाले रीजन में ये मनाया जाता है। अगेन युगा मीन्स होता है age and Adi means beginning, Ugadi, that is the main meaning of this. Okay, again ये जो होता है first day of the Chaitra month, that is into the month of the April, March and April, and again it is the Hindu lunisolar. Lunisolar का मतलब क्या हो गया? वही लूनी का मतलब मून एंड सोलर मतलब सन। इनके जो पीरियोडिक चेंज है, पीरियोडिक रिवोल्यूशन है, उसके बेसिस पे ये सेलिब्रेट किया जाता है। युगाड़ी में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है वो इनका जो फूड होता है, उगाड़ी पंचाड़ी, ये ऐसा फूड है जिसमें सिक्स तरीके का फ्लेवर लिया जाता है, sweet, sour, salty, bitter, tangy and astringent. एक ही दिन में ये खा के हम नए, अ, ईयर में एंट्री मारते हैं। तो this is the main thing about this, you should know. Okay, next important news जो हम लोग लेंगे वो हमारे जो यूज में आता है टेस्टर, वो टेस्टर कैसे फंक्शन करता है इसके बारे में है कि टेस्टर से हम कैसे चेक करते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी आ रही है कि नहीं आ रही है और हमें करंट भी नहीं लगता है। तो मेन थिंग होता है कि जो टेस्टर होता है उसमें आप और आपका जो ये हैंड यहाँ पे जहाँ पे टच कराते हैं बल्ब से, जो ऊपर टॉप पे होता है, फिर देखते हैं कि लाइट जल गई, तो आप भी उस सर्किट के पार्ट हो जाते हैं। एक सर्किट बनाता है जो बल्ब एक पार्ट होता है। सर, करंट फ्लो का क्या होता है कि हाई से लो में जाएगा पोटेंशियल, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल, ऐसे एक सर्किट बनती है। तो जो हाई होगा वो बल्ब के अंदर में होगा एंड आपका जो होगा लो होगा, क्योंकि आप अर्थ से जुड़े होते हैं, न्यूट्रल होता है जो आपके शरीर से होते हुए अर्थ में जाता है। तो कहीं ना कहीं यही कॉन्सेप्ट है। आपको करंट क्यों नहीं लगती? क्योंकि high resistance inside the tester act as the safety mechanism. तो ये रीजन है आपको करंट नहीं लगने का। तो ये चीजें आप जानिएगा। जो नियॉन बल्ब इसमें लगा होता है वो एक पॉइंट का काम करता है और दूसरा आपका जो हैंड है, आपका शरीर है, वो काम करता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज एडिटोरियल से है और यहाँ पे लिखा गया है the climate crisis is not gender neutral. यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो क्लाइमेट क्राइसिस है वो जेंडर न्यूट्रल नहीं है। जो अगर पुरुष को और महिला को जो इम्पैक्ट है क्लाइमेट का, क्लाइमेट चेंज का, वो सेम नहीं है, वो अलग-अलग है। यहाँ पे जो वीमेन्स है, जो फीमेल है, उनके ऊपर इम्पैक्ट ज्यादा है। क्यों इम्पैक्ट ज्यादा है? क्योंकि वो जो सोसाइटी के उस इन्वायरमेंट से एसोसिएटेड वर्क से ज्यादा जुड़ी होती है। एक वीमेन को मेन काम भार होता है कि घर का देखना। ऐसा हमारा ट्रेडिशनल है, पैट्रियार्कल सोसाइटी में ऐसा ही है कि women's will be the main agent of the cooking, caring about the children, all this thing. और यहाँ पे जब वीमेन्स को अगर लकड़ी लाने, खाना बनाना है तो लकड़ी की जरूरत होगी, ओके, अगर पानी लाना है तो पानी कहीं दूर से किसी नदी या किसी और तालाब से लाना होगा। और अगर क्लाइमेट का इम्पैक्ट इन चीज़ों पे होता है तो वीमेन्स को सफ़र ज़्यादा करना पड़ता है। इसकी जो राइटर है वो चेयरपर्सन है M S Swaminathan research foundation की, और she the daughter of the M S Swaminathan जो हमारे ग्रीन रिवोल्यूशन के फादर बोले जाते हैं। ओके, ये बोलती हैं कि जो अभी रिसेंट रिपोर्ट है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है यूएनडीपी, इन्होंने बोला है कि जो क्लाइमेट चेंज का इंपैक्ट है, जो डिजास्टर रिलेटेड रिलेटेड इंपैक्ट है, वो वीमेन्स एंड चिल्ड्रेन पे 14 टाइम्स ज्यादा होता है। जो डेथ है वीमेन्स एंड चिल्ड्रेन का मेन की तुलना में, मेल की तुलना में 14 टाइम्स ज्यादा होती है। यहाँ पे it is the finding of UNDP. Okay, क्यों होती है? क्योंकि डिस्प्रोपोर्शनेट इंपैक्ट है, क्योंकि वीमेन्स को ही झेलना पड़ता है। अभी काफी इन्होंने एक्सप्लेन भी किया है। उसके पहले यूएनडीपी के बारे में थोड़ा जान जाए कि यूएनडीपी जो है वो यूनाइटेड नेशन की एजेंसी है, one is the lead agency of the United Nation and focus on the international development की बात हो रही है। यहाँ पे डेवलपमेंट आ रहा है, सिर्फ क्लाइमेट चेंज या क्लाइमेटिक एरिया में नहीं है, क्लाइमेट या इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन का लीड नहीं है, पर इंटरने, इंटरनेशनल डेवलपमेंट है। और मेन एरिया क्या है? Eradication of poverty, reduce the inequality and build resilience and help the countries to reach the sustainable development. ये एरिया है, कंफ्यूज मत होइएगा कि सिर्फ climate change and environmental protection से एसोसिएटेड है, उससे एसोसिएटेड यूएनएफसीसी है, उससे रिलेटेड यूएन ये इन्वायरमेंट प्रोग्राम है, तो इसको याद में रखिएगा। ओके, इसका मेन एरिया सस्टेनेबल डेवलपमेंट है। डेवलपमेंट है यहाँ पे, ये ना बोलिएगा कि सस्टेनेबल है तो सिर्फ क्लाइमेट से है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, democratic governance and peace building है। अक्रॉस द वर्ल्ड अगर युद्ध हो रहा है, कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, वहां पे कोशिश होता है कि वहां पे पीस बनाई जाए, वहां के लोगों को कॉन्फ्लिक्ट एरिया में सहायता किया जाए, और कहीं ना कहीं जो डेमोक्रेटिक टेंडेंसी है, डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन है, उसको सपोर्ट किया जाए, उसको बढ़ाया जाए, ये यहाँ पे मेन है। ऐसा माना जाता है कि ऐसा करने से ही डेवलपमेंट सस्टेनेबल होता है, परमानेंट होता है। उसके सिवा इनका काम है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर ये क्रिएट करते हैं वो डिजास्टर रिजिलियंस होता है। डिजास्टर रिजिलियंस का मतलब कि अगर कहीं पे बाढ़ ज्यादा आती हो या साइक्लोन ज्यादा आती हो, बिल्डिंग ऐसा बने कि अगर साइक्लोन आए तो उसका ज्यादा इंपैक्ट नहीं हो। जैसे कि कोस्टल एरिया में शेल्टर बना देना कि जब क्लाइमेट, जब कभी साइक्लोन आए तो लोग और उनके पशु जाके शेल्टर एरिया में रह सकें ताकि कम और मिनिमम इंपैक्ट आए। यही रेजिलियंस का मतलब होता है कि बिल्डिंग ऐसी बनाई जाए या ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाए कि ऐसा नहीं आए कि कोई डिजास्टर आ रहा है सब उड़ा के ले जा रहा है। जैसे कि एक होता है ना कि अर्थक्वेक रिजिलियंस बिल्डिंग होता है कि आपका मकान ऐसा होगा कि सात डिग्री साढ़े सात डिग्री तक भी अर्थक्वेक आए तो आपका मकान गिरेगा नहीं। इसका मतलब रिजिलियंस है, थोड़ा आपने पैसा लगाया, थोड़ा टेक्नोलॉजी लगाया और ऐसा बिल्डिंग बनवाया कि जो अगर डिजास्टर आ भी जाए तो आप बच जाए। ओके, मेन एरिया इनका ये भी है कि जो कैपेसिटी बिल्डिंग बना रहे हैं कि institutions and individual into the developing countries. Okay, और इनका है पार्टनरशिप है ग्लोबल लेवल पे है, और ऐसा नहीं है कि इनकी जो पार्टनरशिप है केवल गवर्नमेंट से होगी, ये सिविल सोसाइटी से भी पार्टनरशिप करते हैं और कहीं ना कहीं जो इंडिविजुअल है उनसे भी इनका होता है। तो प्राइवेट सेक्टर से भी है और इंडिविजुअल लेवल पे भी इनका पार्टनरशिप है। जो फंडिंग है वो फंडिंग यूनाइटेड नेशन के जो, अ, मेंबर्स हैं वहां से इनका होता है। This is all about from the this news article. यहाँ पे अब न्यूज ये यूएनडीपी का ये था, अब न्यूज आप पे आते हैं कि क्या राइटर बोलना चाहती है। वो बोल रही है कि अभी जो कॉन्टेक्स्ट इन्होंने दिया कि MC Mehta versus Union of India case 2024 जो आया अभी 5 अप्रैल को, 5 दिन पहले ही आया, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अगर क्लाइमेट चेंज हो गया, जैसे ऑलरेडी ये फंडामेंटल राइट में था या ऑलरेडी डीपीएसपी में था कि जो क्लीन इन्वायरमेंट है वो हमारा फंडामेंटल राइट्स है, वो हमारा स्टेट का रिस्पॉन्सिबिलिटी है, लेकिन इन्होंने कहा कि क्लीन इन्वायरमेंट नहीं दे पाए, क्लाइमेट चेंज हो गया, इन्वायरमेंट पोल्यूशन हो गया, वहां पे अगर इंपैक्ट आता है, इफेक्ट आता है, तो उसके अगेंस्ट में भी जो इंसान है वो जा सकता है, जो सिटीजन है वो जाके बोल सकता है कि इससे इंपैक्ट आया है और ये हमारा फंडामेंटल राइट है, कंपनसेशन दीजिए। यहां तक की बात आ रही है। कौन सा केस था, क्या मुद्दा था, मेन मुद्दा था। नेक्स्ट जो हमारा अभी एडिटोरियल है उसमें इसको थोड़ा सा हम ब्रीफ में देखेंगे कि क्या मुद्दा था इस एक्ट, इस जो केस चल रहा है वहां पे। लेकिन यहाँ पे राइटर ये बोल रही है कि people's right to free from the adverse impact of the climate change already have been recognized at the fundamental rights. लेकिन इतना रिकॉग्नाइजेशन से हो गया क्या सब कुछ, सबको कंपनसेशन मिल गया, रिकॉग्निशन तो बहुत कुछ है, फंडामेंटल राइट तो बहुत कुछ है, बट रियलिटी में है क्या, नहीं है। इन्होंने बोला कि एग्रीकल्चर का ही देखा जाए, एग्रीकल्चर में जो वीमेन का पार्टिसिपेशन है मैक्सिमम है, क्योंकि अभी देखा गया था कि जो फेमिनाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर की बात हो रही है कि फेमिनाइजेशन, कि फीमेल ज्यादा पार्टिसिपेट कर रही है, क्योंकि जो मेल है वो माइग्रेट कर रहे हैं, वो किसी और एरिया में है, घर पे जो खेती है वहां पे वीमेन्स को जाना पड़ता है खेत में, या तो उसके वीड्स काटने हो या उनको पानी पटाना हो, पानी जो इरिगेशन, और या उनका जो शोइंग हो, मैक्सिमम वीमेन्स का ज्यादा रोल है। आप देखिएगा जब एग्रीकल्चर सीजन आएगा, अगर जहाँ पे ये फील्ड हो, जो, अ, एग्रीकल्चर फील्ड हो, वहां जाके देखिए वीमेन्स का पार्टिसिपेशन ज्यादा दिखेगा, वो ज्यादा है हर एरिया में। और ये भी देखा गया कि जहां पे वीमेन्स अगर एग्रीकल्चर में पार्टिसिपेट कर रही हैं तो प्रोडक्टिविटी वहां बढ़ा हुआ होता है, थोड़ा ज्यादा होता है, क्योंकि they have the better knowledge of the ground situation, वो जुड़ी हुई है इन्वायरमेंट से, क्योंकि उन पे ही इंपैक्ट ज्यादा आता है। अब ये बोल रहे हैं कि अगर ऐसे कंडीशन में एग्रीकल्चर पे निगेटिव इंपैक्ट आता है, अगर कोई कोई कंडीशन आता है जहाँ पे ड्रॉट का कंडीशन आता है तो सबसे ज्यादा इंपैक्ट किसको होगा? विमेंस को होगा। और ये जो इंपैक्ट आजकल आ रहा है climate related crop yield reduction हो रहा है। जैसे कि क्लाइमेट के कारण जो प्रोडक्शन, जो, अ, प्रोडक्टिविटी थी वो घट गई है। पहले 20 क्विंटल होती थी उसी खेत में उतने ही एरिया में, अब 10 क्विंटल हो गई है। ऐसे में क्या है, अनाज कम पैदा होगा तो वीमेन्स को जो खाना मिलता था उस पे ज्यादा इंपैक्ट होगा। अब आप सोचिए क्यों, आप घर में भी देखते होंगे सबसे बाद में कौन खाना खाता है, द मदर। जो फीमेल होती है वही सबसे बाद में, भाई के बाद बहन को खाना मिलता है। This is the condition. अगर घटेगा तो that has to compromise with the sister और the mother. This is the normal thing. और ये हमारा एक ओवरऑल कंडीशन है। अब ओवरऑल जब फूड शॉर्टेज होगा तो खाना सबसे लास्ट में किसके पास जाएगा? The mother. मदर को ही कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, वो सेक्रीफाइस के नाम पे या lot of other symbolism in our society, our, uh, our, uh, tradition is there that the women को आप ऊपर सिंबलाइज कर दीजिए और उनका जो हक है वो उनसे छीन लीजिए। This is the case. तो ऐसे में जो वीमेन का होता है, they feel lot of, what a lot of pressure, such as the they have to face the worst health scenario. और यहाँ तक होता है अगर खेत में प्रोडक्टिविटी कम होता है, फ्रस्ट्रेशन जो पुरुष को होगा, पैट्रियार्कल सोसाइटी है, वो गुस्सा कहाँ निकालेगा, वो अपने फीमेल मेंबर पे, अपने वाइफ पे, अपने मदर पे, अपने डॉटर पे मैक्सिमम जाता है। और ऐसे केस में जो सबसे ज्यादा वायलेंस होता है वो हस्बैंड आके अपने वाइफ पे निकालता है। This is the case. और ऐसा नहीं है कि इसका प्रूफ भी है, नेशनल जो फैमिली हेल्थ सर्वे 4 एंड 5 है उसमें ये चीजें क्लियर कट आई हैं कि जहां जहां पे भी ड्रॉट प्रोन डिस्ट्रिक्ट है वहां पे जो इंटीमेट पार्टनर का वायलेंस है वो इंक्रीज हुआ है। And there has been the high prevalence of the girl marriage. वहां पे ऐसा हुआ कि जो उनकी, अ, बेटी है, उनकी लड़की है, गर्ल्स है, उसको वो कम एज पे ही शादी कर लेते हैं कि टेंशन खत्म हो, ऑलरेडी घाटा हो रहा है, कहीं इसके ग्रोथ होने पे या इसके बड़े होने पे, एज बढ़ने पे हमें दूसरा दिक्कत नहीं झेलना पड़े। तो वहां पे जो चाइल्ड मैरिज है, अब चाइल्ड मैरिज आ गई, वीमेन्स के साथ एक और इश्यू है, चाइल्ड मैरिज हो गया तो जाके अगर प्रेगनेंसी पहले हो गया तो उस कंडीशन में भी वीमेन्स को ही झेलना पड़ता है। अगर वीमेन प्रेगनेंसी एक पर्टिकुलर एज के पहले होता है तो वीमेन्स के हेल्थ पे उसका काफी निगेटिव इंपैक्ट आता है। फिर जो बच्चा पैदा होता है उस पर निगेटिव इंपैक्ट होता है, क्योंकि उसका जो, अ, फिजिकल स्ट्रेंथ होता है कम होगा, कॉग्निटिव जो उसकी कैपेसिटी होगी कम होगी, and mother will also face lot of complication. तो कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं कि जो भी increase food, uh, food and nutrition security है, वर्क बर्डन है, इनकम अनसर्टेनिटी है, all that will be increase the pressure on the women and different complication on the women.
अब यहाँ पे देखते हैं कि extreme events and gender based violence का, जैसे एक एग्जांपल इन्होंने ये दिया है कि जो 75% ऑफ द इंडियन डिस्ट्रिक्ट है, जैसे अगर 100 डिस्ट्रिक्ट है उसमें 75 डिस्ट्रिक्ट ऐसे पाए गए हैं जहां पे हाइड्रोमेट डिजास्टर, हाइड्रोमेट, हाइड्रोमेट का मतलब जहां हाइड्रो, हाइड्रो किससे रिलेटेड है, H two O, H hydrogen, इसलिए इसको हाइड्रोमेट कहा गया, एच टू ओ वाटर। वहां वाटर से रिलेटेड क्या क्या आ सकते हैं डिजास्टर, एक तो फ्लड आ जाएगा, बहुत ज्यादा पानी आ गया, पानी कम हो गया तो ड्रॉट आ गया, साइक्लोन भी आ सकता है। तो ऐसे केस में हमने देखा है कि इंडिया में जो हाइड्रोमेट डिजास्टर है वो 75 डिस्ट्रिक्ट में फेल, अ, फेस करने को मिल रहा है। अब ये कहाँ से आया है? Council of the energy environment and water एक बॉडी है, एनजीओ है, इन्होंने ये दिया है। ये किस एरिया में काम करते हैं? डिफरेंट इनका एरिया है जो सस्टेनेबिलिटी सेक्टर इसको माना जाता है, जैसे <clears throat> clean energy, clean air, clean water and other area such as urbanization से रिलेटेड इशू है, स्लम एरिया में ये लोग रिसर्च करते हैं और एडवाइजरी, अ, प्रोवाइड करते हैं। ओके, ये ट्रेनिंग एंड स्किल डेवलपमेंट में भी काम करते हैं and professional working into the sustainability sector. So ये सब कुछ है, आप इनका बेसिक जान लीजिए। Then come again on the this extreme weather events and change in the water cycle pattern affect the access to the safe drinking water, increasing women's workload and reducing for the productive work and the healthcare. यहाँ पे हम देखते हैं कि जो women का pre-birth का condition है and other complication है वो भी increase हो जाएगा। Okay, air pollution से जो related other impact है, जैसे कि जो respiratory system है वो वुमेन्स का सबसे ज्यादा इंपैक्ट होता है, क्योंकि women have to cook into the house. अगर वुमेन्स आ रही है, अगर धुआं निकल रहा है, जो स्मोक आ रहा है, उसका सबसे ज्यादा इनहेलेशन जो वुमेन खाना बना रही है उन्हीं को होगा। अब जब रेस्पिरेटरी सिस्टम इंपैक्ट होगा तो जो कार्डियोवैस्कुलर डिजीज है, जो हार्ट से रिलेटेड हार्ट अटैक है, ऐसे कंडीशन है, वो उन पे ज्यादा होगा। और ये सिर्फ यहीं तक नहीं होता है, उनका फिजिकल एंड कॉग्निटिव ग्रोथ जो अनचाइल्ड, जो अनबॉर्न चाइल्ड है, अगर मदर वो फीमेल प्रेगनेंसी से गुजर रही है तो ऐसे केस में अनबॉर्न चाइल्ड का जो कॉग्निटिव इंपैक्ट है ऑलरेडी मैंने बताया, और जो फिजिकल उसका स्ट्रेंथ होगा वो कम होगा। अब हम देख रहे हैं कि जो क्लाइमेट चेंज है डिस्प्रोपोर्शनेटली वुमेन्स को इंपैक्ट कर रहा है, और ऐसा हमें ये भी देखने को मिल रहा है जो हमने अभी तक एक एम बनाया था पेरिस एग्रीमेंट के अंडर में कि हम दो डिग्री से ज्यादा जो टेम्परेचर है प्री इंडस्ट्रियल टाइम को बेस रखा था, वो नियर अबाउट थर्टी डिग्री है, तो हमने सोचा था थर्टी से फिफ्टीन डिग्री से ज्यादा नहीं बढ़ने देंगे। Thirteen degree overall average global temperature था जब इंडस्ट्रियलाइजेशन स्टार्ट हुआ था। हमारा एम था कि दो सौ, अ, टू डिग्री तक होगा और हम कोशिश यहाँ तक करेंगे कि वन पॉइंट फाइव डिग्री पे ही रोक दें। ये ऐसे ही है जैसे कि हमने मैच खेल लिया, दो सौ हमने टारगेट रखा कि अपो-, जो हमारे अपोनेंट टीम है उसको 200 का टारगेट दिया और हम कह रहे हैं कि हम 50 रन से हरा देंगे, हमें 150 रन पे ही उनको रोकना है। लेकिन दिक्कत ये है कि अभी 100 साल पे ये टारगेट है, 200 करेंगे। अभी 2024 में ही नियर अबाउट 1.36 या 1.4 के डिग्री बढ़ गई है और इसका मतलब ये हुआ कि सिर्फ 24 ओवर में ही उन्होंने 120 रन बना लिया। 200 सोचे अभी कितने ओवर हैं, 76 ओवर हैं, क्या हालत होगी। तो ऐसे कंडीशन में क्या है, जो वीमेन्स का डिफरेंट एरिया में इंपैक्ट है, जैसे कि और भी खराब होगा, और ऐसे कंडीशन में हमें क्या करना है, we need to empower the women. And what is the solution of the climate, climatic condition, this is the only solution. Okay, और ऐसे केस में हमें जो ट्राइबल एंड रूरल वुमेन्स हैं उनको हमें लीडरशिप रोल में लाना पड़ेगा, क्योंकि they are very close to environment and their environment conservation effort better होगा। और इसके लिए हमें क्या-क्या करना चाहिए, उनका नॉलेज बेस पे काम करना चाहिए। We provide the tool as per their, their need, we should provide the resource and also we should bring them at the center of the decision making. हमें उनको सेंट्रल स्टेज में लाना होगा कि डिसीजन जो बने उन्हीं के द्वारा बने। एक चीज और इन्होंने कहा है कि जो, जो कोई भी सोल्यूशन हम ला रहे हैं वो वन साइज फिट नहीं होना चाहिए, क्योंकि अलग-अलग रीजन का अलग-अलग कंडीशन है। Maybe there could be the different condition for the sum of the area that is into the desert area, but there is the need for some other solution, some other measures. अगर कोई एरिया कोस्टल एरिया में है वहां पे कुछ और नीड होगा, कुछ और मेजर चाहिए इंप्रूवमेंट करने के लिए। So this is here, this it has given here. अब एक चीज और है कि heat wave and the water shortage का जो सबसे ज्यादा इंपैक्ट है, कैसे इसको रिजॉल्व किया जाए, क्या मेजर लिया जाए, यहाँ पे, यहाँ पे डिस्कस किया है, हो गया है। Okay, prolong heat on the vulnerable group such as the outdoor workers, जो लोग फील्ड में काम कर रहे हैं, जो लोग मकान बन रहे हैं वहां काम कर रहे हैं, जो लोग रोड बन रहे हैं वहां काम कर रहे हैं, जो ठेले लगा रहे हैं, जो सब्जी छान के बेच रहे हैं, ऐसे लोग, प्रेग्नेंट वोमेन, जो चिल्ड्रन है और जो बूढ़े लोग हैं, उन पे इसका जो है वो काफी ज्यादा इफेक्ट आता है, लीथल इफेक्ट आता है। ओके, अब ऐसे केस में हमें सबसे ज्यादा कौन प्रिवेंट कर सकता है, प्रोटेक्ट कर सकता है? Urban local bodies, municipal corporation and district authority, क्योंकि यही सबसे करीब होते हैं वल्नरेबल ग्रुप को, इनको पता होता है कि कहाँ पे जो मजदूर है उनको कहाँ पे पानी की नीड है, किस किस एरिया में मजदूर है, वहाँ पे शेड नहीं है, छांव चाहिए, किस एरिया में ज़्यादा हीट स्ट्रोक आ रहा है तो हॉस्पिटल या हेल्थ वर्कर्स का ही नंबर, नंबर बढ़ानी चाहिए। ओके, Measure to minimize heat related death include heat warning. अब पहले ही वार्निंग हो जाए तो they will know that what are the prevention they have to take. For example, अगर घर से बाहर निकलना है, कोई जरूरी काम नहीं है तो नहीं निकलेंगे, बहुत जरूरी होगा तभी निकलेंगे, छाता लेके निकलेंगे, अपना मास्क लगा के निकलेंगे, अपना कवर करके निकलेंगे पूरे फेस को, बॉडी को अच्छे से। Okay, adjust the outdoor work and the school timing. अगर पहले ही वार्निंग आ गई तो जो टाइमिंग है, जो दोपहर की टाइमिंग है, घटा के हम मॉर्निंग एंड इवनिंग में कर लेंगे। This is easy and very easily we can reduce the casualty. Okay, अब establishing the cooling room, health facility, providing the public drinking water, जो हमेशा हम देखते हैं नहीं होता है, और इमीडिएट ट्रीटमेंट, जब हीट स्ट्रोक आता है तो जगह-जगह हमारे जो हेल्थ वर्कर्स हैं उनकी हम कैंप लगा के लगा सकते हैं, so that they can take a quick action whenever there is the need. Long term action क्या होगा? जब हीट वेव का सबसे बढ़िया लॉन्ग टर्म क्या इंपैक्ट हो सकता है? आप पेड़ लगाइए, पेड़ से अच्छा सहारा धूप में कौन होता है? आप देखते होंगे मुसाफिर चलते हुए पेड़ की छांव में बैठ के अपना आराम करते हैं। पेड़, trees is the traditional as well as the futuristic solution. यहाँ पे इसका कोई रिप्लेसमेंट नहीं है। फॉरेस्ट, ये जो ट्रीज हैं, प्लांटेशन है, that should be there. दूसरी चीज है जो कंक्रीट हम लोग ला रहे हैं कि हर जगह कंक्रीट कंक्रीट, इसको हटाना पड़ेगा, थोड़ी मिट्टी दिखनी पड़ेगी, थोड़ी सी अगेन प्लांटेशन लगाना पड़ेगा। And create the green blue space and design heat resilient housing. जो हाउस ऐसा होना चाहिए जो, जो अगर हीट है उसको रिड्यूस कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर पुअर फैमिली है, हाउस होल्ड है, वो एसी नहीं लगवा सकता, कूलर नहीं लगवा सकता, ठीक ही है एक तरीके से, नहीं है तो ठीक है, लेकिन वो झेल ले क्यों? एक दिक्कत है कि ये लगाना गलत चीज है, लेकिन झेल तो वो इंसान लग रहा है ना, अमीर आदमी लगा ले या एसी मस्ती में है, लेकिन उससे और इंक्रीज हो रहा है जो टेम्परेचर है। तो ऐसे कंडीशन में जो गरीब आदमी है, जो एफर्ड नहीं कर सकता, उसका एक नेचुरल सोल्यूशन ला सकते हैं कि जो उसका रूफ है उसको जो रिफ्लेक्टिव सन रेज को रिफ्लेक्ट करने वाला कलर है, जैसे व्हाइट है वैसे पेंट करवा दे, काफी सही होगा। जैसे इन्होंने कहा कि और भी सोल्यूशन है, जैसे ये बोल रहे हैं कि हमारा M S Swaminathan research foundation, ये इनका जो ग्रुप काम कर रहा है तमिलनाडु में, इन्होंने वाटर का सोल्यूशन लाने के लिए क्या किया, मैपिंग किया जहां जहां की वाटर रिसोर्स ज़्यादा थे, फिर वहाँ पे जहाँ पे आइडेंटिफाई किया जिस एरिया में वाटर वल्नरेबिलिटी ज़्यादा था, सबको इंटरकनेक्ट किया और गवर्नमेंट स्कीम एंड रिसोर्सेज को एक साथ इकट्ठा करके इन्होंने इन, अ, काफ़ी इफेक्टिव वे में इस्तेमाल किया, तो काफ़ी सोल्यूशन मिला।
अब working at the village level is the most important thing, क्योंकि यहाँ पे हम देखेंगे कि पंचायत के पास इतना पावर है कि वो कम्युनिटी एंड पार्टिसिपेटिव जो सोल्यूशन है, जो स्टेप्स है, उसको इम्प्रूव कर सके। और इंडिया में हमने देखा है कि mostly if you are going to capacity building of the panchayat and the self help group, जो कि ग्राउंड पे जहाँ पे, अ, अ, गांव में एकदम जहाँ पे दूर दराज एरिया वहाँ पे ये लोग काम कर रहे हैं, तो ये वहाँ पे सोल्यूशन ला सकते हैं। और इसमें भी वीमेन्स को ही सेंट्रल रोल देना है। एक इन्होंने एग्जांपल दिया है कि national and state action plan on the climate change है। ऑलरेडी हमने क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए ये प्लान बनाया है। ये जो प्लान है ये बताता है कि वीमेन्स सबसे ज्यादा विक्टिम है, उनको दिक्कत हो रहा है, सब कुछ बोला है, लेकिन अगेन ये उनको सेंट्रल पावर नहीं दे रहा, उनको एम्पावर नहीं कर रहा जिस हिसाब से करनी चाहिए। आप दुख तो रो रहे हैं कि वीमेन्स के साथ इश्यू है, वीमेन्स के साथ ये कर रहे हैं, लेकिन सोल्यूशन नहीं दे रहे, पावर नहीं दे रहे। Okay, so this is all about from this news article. इस पे एक हम लोग क्वेश्चन देखते हैं और इसका आंसर लिखते हैं। Assess the role of women in the climate action and their vulnerability to the climate related impacts as highlighted into the context of the climate crisis. तो क्या ये बोल रहे हैं कि assess, किस, क्या assess करना है? Role of women in the climate action and their vulnerability to the climate related impacts. Okay, highlighted into the context of the climate crisis. तो कैसे स्टार्ट करेंगे? The first thing you should start with to explaining into the very brief. आराम से छोटे दो तीन चार लाइन में आप एक्सप्लेन कीजिए जो इंटरलिंक है between the women, climate change and the climate action. Okay, अब फिर से आप लाइए कि vital role of the women into the climate action, क्योंकि क्यों है? क्योंकि वीमेन्स को पता है कि कैसे सोल्यूशन लाना है, कैसे बिना इन्वायरमेंट को ज्यादा निगेटिव इंपैक्ट किए अपना काम कैसे चलाएं, क्योंकि उनको पता है कि अगर पानी खत्म हो गया तो झेलना कितना पड़ेगा, क्योंकि उन्हीं को जाके सब कुछ फेस करना है। फिर यहाँ पे लाइएगा कि अगला जो इस, अ, पैराग्राफ होगा उसमें तीन चार पॉइंट अगर आप लिखना चाहे लिख सकते हैं कि heightened vulnerability to the climate impact, क्योंकि क्लाइमेट के कारण कैसे उनकी वल्नरेबिलिटी इंक्रीज हो रही कंटिन्यूअसली, ये और ये थोड़ा बहुत मिलता जुलता ही होगा। Then you bring recommendation, अब recommendation to the equality and resilience, दो फोकस पॉइंट करके आप यहाँ पे कीजिएगा। लास्ट में ये आप स्ट्रेस देते हुए इंक्रीज कीजिएगा कि आप लाख हाथ पैर मार लीजिए, क्लाइमेट का इंपैक्ट अगर कम नहीं हो सकता, क्लाइमेट जस्टिस पे आप नहीं रीच कर सकते हैं जब तक कि वीमेन्स एंड गर्ल्स को आप सेंट्रल पॉइंट में नहीं लाते हैं। तो ऐसा करके आप आंसर लिखने की कोशिश कीजिए, आंसर पोस्ट कीजिए। We will give the comment, we will provide the feedback in a very constructive manner, काफ़ी सीरियस मैनर में। ऐसा नहीं है कि हम ऐसे ही हवा हवाई लेंगे, हम हर चीज़ को सीरियस लेते हैं। तो इसका जो फीडबैक दिया जाएगा वो सिंसियर वे में दिया जाएगा और आपको सिंसियरिटी आपके एंड पे भी दिखानी होगी। You have to write this answer on a daily basis, यही इनकलकेट करेगा आपके अंदर आंसर राइटिंग का प्रैक्टिस। एक दिन में अगर आप चाहते हैं कि आंसर लिख लें तो ये भूल जाइए, this is not possible. Okay, जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज है अगेन एडिटोरियल से ही रिलेटेड है और यहाँ पे जो एडिटोरियल कॉलम है वो बात करता है कि a distinct right, right to free, right to be free of the climate change. Okay, अब effects comes amid a conservation dilemma. तो यहाँ पे आ रहा है कि जो एमसी मेहता का केस है अभी इसी में आया है, जो हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि इसमें ये बोला गया है कि जो राइट अगर कोई इम्पैक्ट हो रहा है आपके हेल्थ पे, आपके किसी भी लाइवलीहुड पे, और वो हो रहा है क्लाइमेट चेंज के कारण, तो वो उसके अगेंस्ट कंपनसेशन की जरूरत होगी और वो गवर्नमेंट को या जो स्टेट है उसको फुलफिल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये राइट टू लाइफ के अंडर में इसको लाया गया है। राइट टू लाइफ जो आर्टिकल 21 के अंडर में आती है, ये काफी ब्रॉडन है, इसके अंडर में बहुत कुछ आता है, जैसे राइट टू हेल्प आ गया, and there is lot of other thing that is under the this article 21। अब ये डिस्कशन जो कोर पॉइंट हो रहा था ये हो रहा था कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, इसका ऑलरेडी पिक्चर हमने आपको दिखाया पिछले लेक्चर्स में, एक बार आप गूगल सर्च कीजिएगा, इसका पिक्चर देखिएगा। एक बड़ा सा बर्ड होता है, इसका, इसका वेट काफी हाई होता है और द हैवीएस्ट बर्ड जो है वर्ल्ड में वो फ्लाई करने वाला ये है। अब ये फ्लाई कर रहा था और राजस्थान और गुजरात के एरिया में मेन ये पाए जाते हैं। वहां पे हम देख रहे हैं कि सोलर पावर, अ, बन, अ, का प्रोडक्शन हो रहा है एंड सोलर पावर के लिए हाई ट्रांसमिशन लाइन लगाया जा रहा है, मोटे-मोटे तार होते हैं हाई पावर के, उससे ये टकरा जाते हैं और उनका डेथ हो रहा है कंटिन्यूअसली। ये केस एमसी मेहता लेके गए। एमसी मेहता का नाम आप याद रखिएगा, इन्वायरमेंट से रिलेटेड ये काफी एक्टिव है, एक्टिविस्ट है और लॉट ऑफ केस इन्होंने किया है इन्वायरमेंट से रिलेटेड और वहां पे सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन भी दिया है गवर्नमेंट को। यहाँ पे बात हो रही थी कि, कि कैसे बचाया जाए। फिर सुप्रीम कोर्ट से आदेश आया कि जो हाई ट्रांसमिशन लाइन है वो हवा में की जगह पे आप जमीन के अंदर अंडरग्राउंड कीजिए। लेकिन बात ये आ गई कि अंडरग्राउंड करके वो फिजिबल नहीं है, इतना पैसा लगेगा कि वो फिर सोलर पावर प्लांट बनना ही बंद हो जाएगा, क्योंकि फिर तो लगेगा कि क्रूड ऑयल सस्ता है, लोग क्यों जाएंगे सोलर पावर से खरीदने, जब उसको, जब आप 3 यूनिट की जगह पे 13 यूनिट में बेचिएगा तो no will going to buy that. Okay, तो ऐसे केस में जो गवर्नमेंट पहुंची और कई ministry, ministry of the renewable energy भी पहुंच गए, वो वहां पे 3 यूनियन मिनिस्ट्री वो उस वहां पे सुप्रीम कोर्ट में पहुंचे कि साहब ये तो गलत हो जाएगा, फिर तो एक तरीके से आप स्पीसीज वन स्पीसीज को बढ़ाना चाहते हैं, अब क्रूड ऑयल में टर्न हो जाएंगे, फिर तो एमिशन ज़्यादा होगा, फिर तो हम और भी स्पीसीज को खतरे में डाल देंगे, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड या जो भी ग्रीन हाउस है उसे ग्लोबल, वार्मिंग होगी तो और इम्पैक्ट खराब हो जाएगा। तो आप एक बचाने के लिए दूसरे को खराब कर रहे हैं, एक चीज को जीवित करने के लिए आप दो तीन को और नहीं मार सकते हैं। तो ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ने कहा ठीक है, कितना स्पीसीज का आप है, कुछ अल्टरनेटिव हम देखते हैं। तो उसी पे सुनवाई हो रही है, देखते हैं कि आगे क्या हो रहा है। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज जो है again it is from the TB का, टीबी के खिलाफ जो हमारा स्ट्रगल चल रहा है, जो हमने नेशनल टीबी एलिमिनेशन वो स्कीम चला रहे हैं, उसके अंडर में हमने देखा कि हम तो एम किए हैं कि 2025 तक हम एलिमिनेट कर लेंगे, लेकिन दिक्कत ये है कि हमने देखा है कि अभी जो टीबी के मेन मेडिसिन है वो अवेलेबल ही नहीं है, मार्केट में ही नहीं है। और दिक्कत ये है कि अगर आप टीबी का जो दवा है वो प्रोवाइड नहीं करेंगे, लोग इतने गरीब हैं जो टीबी से इम्पैक्टेड है वो दवा लेना छोड़ देंगे, और कुछ कोर्स के बाद अगर आप दवा लेना छोड़ देते हैं तो मल्टीपल ड्रग रेजिस्टेंस एक और अधिक खतरनाक टीबी की बीमारी है वो हो जाएगी। क्या होता है मल्टीपल ड्रग, ड्रग रेजिस्टेंस? इसमें यह होता है कि जो first line of the TB की दवा है वो आप पे काम करनी बंद हो जाएगी, वो रेजिस्टेंस डेवलप कर लेगा और वो जो दवाएं हैं वो इनइफेक्टिव हो जाएंगी। ऐसे केस में इंसान का बचना मुश्किल हो जाता है। जो कोर्स ऑफ ड्यूरेशन होता है इस ट्रीटमेंट का वो अधिक हो जाता है, वो छह महीने से चौबीस महीने तक जाता है। तो टीबी के बारे में थोड़ा सा कुछ बेसिक जाने कि क्या है। ये बैक्टीरिया से बीमारी होता है और जिस बैक्टीरिया से ये होता है उसको माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस कहते हैं। तो ये याद रखिएगा, माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस है जिससे ये बीमारी होती है। ट्रांसमिशन का तरीका क्या होता है? Cough, sneezing, okay, and also due to the if there is a droplet containing into the bacteria, वो एक आदमी से दूसरे आदमी में चला जाए तो वो होने के चांस होते हैं। ये बैक्टीरिया का शेप है। कैसे पता चलेगा? सबसे ज्यादा दिक्कत है कि आपका जो वेट है वो बहुत हाई लॉस होगा, फटीग होगा, आपको लगेगा कि कुछ करने का मन नहीं कर रहा है, थकान सा होगा और लगातार कफ आएगा। तीन से वीक से ज्यादा है तो प्लीज आप जाइए चेक कराइए और आप जल्दी से जल्दी ठीक होने के चांसेस ज्यादा है कि जितना जल्दी करेंगे। मल्टीपल ड्रग रेजिस्टेंस कब डेवलप हो जाता है? जब आपने कोर्स चलाया, कुछ दिन बाद छोड़ दिया, जो जो दवा आप चला रहे थे वो इनइफेक्टिव हो जाता है। जैसे कि कुछ दवा के एग्जांपल दिया है, आइसोनियाजिड एंड रिफैम्पिसिन है ये दवा का नाम। ओके, तो ऐसे कंडीशन में ये और इंपैक्टफुल हो जाता है। इंपैक्टफुल मीन्स लीथल हो जाता है, डेथ का जो केस है वो बहुत हाई हो जाता है। ओवरऑल वर्ल्ड में क्या सिनेरियो है? Near about in 2021 estimated one, uh, 10.6 million people fell ill with the TB. 10.6 का मतलब ये होता है कि एक करोड़ नियर अबाउट छह लाख लोग को हुआ और उसमें से 16 लो-, लाख लोग का डेथ हुआ, डब्ल्यू एच ओ का रिपोर्ट है। एमडीआर टीबी से जो इम्पैक्ट है वो नियर अबाउट पै-, अ, 4,50,000 लोग हमेशा इसके अंडर में आते हैं, इससे इम्पैक्टेड होते हैं। डायग्नोसिस टेस्ट कैसे हो सकता है? स्किन टेस्ट होता है जिसमें आपका ट्यूबरक्यूलिन स्किन टेस्ट होगा, टीएसटी इसको बोलते हैं, या ब्लड टेस्ट होगा। इसमें होगा इंटरफेरोनो गामा रिलीज एसे, आईजीआरए कराया जाता है। तो आईजीआरए अगर डॉक्टर कहे तो इसका मतलब सोच लीजिएगा कि आपको बोला है कि <coughs> आपको जाके टीबी का टेस्ट कराना, टीएसटी का भी मतलब ये भी सेम ही होता है, लेकिन यहाँ पे स्किन से रिलेटेड टेस्ट है। स्प्यूटम टेस्ट है, इसके ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है। चेस्ट का एक्सरे भी करा सकता है, ड्रग सस्टेनेबिलिटी टेस्टिंग भी हो सकती है। ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि Prelims में ये चारों ऑप्शन देके पूछ देगा कि how many of that is the refer for the diagnosis of the TB. तो यहाँ पे चारों आंसर आपके सही हो सकते हैं। टीबी का जो कोर्स है Mains के लिए समझिएगा, 6 महीने का कोर्स है। अगर टीबी आपको एंटी, अ, ये मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट वाले कंडीशन में नहीं पहुँचे हैं, मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट में आप पहुँच जाएँगे तो 20 मंथ या उससे ज्यादा का कोर्स आपको लेना पड़ेगा। अब इंडिया का सिनेरियो देखिए, जो अभी कंडीशन है, एमडीआर का एक दवा माना जाता था डेलामैनिड, ये भी इस समय नहीं मिल रहा है। अब ऐसे कंडीशन में जो गवर्नमेंट है वो बोल रहे हैं कि लोकल लेवल पे आप खरीद लीजिए, हॉस्पिटल से बोल रही है गवर्नमेंट हॉस्पिटल से आप खुद वहाँ पर ढूंढिए, देखिए मिल रहा है कि नहीं। जब आप नेशनल लेवल पे नहीं प्रोवाइड कर पा रहे हैं, लोकल लेवल पे कैसे मिलेगा? ऑलरेडी लोग अपना जॉब छोड़ के फ्री में मिलता है तो जाने में दिक्कत होती है, क्योंकि यहाँ पे इंसान डेली कमाता है और डेली खाता है। एक दिन का भी जॉब नहीं गया तो उस दिन उसका फुलफिल नहीं होगा, कुछ खाना कम बनेगा, 4 रोटी की जगह पे 2 रोटी मिल बनेगा, कि सब्जी की सब्जी नहीं भी बन सकती है, ऐसे भी कंडीशन होते हैं। और जो गरीब लोग हैं उन्हीं को ज़्यादा इम्पैक्ट होता है। तो दवा आप अवेलेबल कराइए। आप बड़ी-बड़ी बातें कर रहे थे कि एलिमिनेट करेंगे, नाम चेंज कर दिया था, पहले इसका नाम था national TB control programme, Modi ji आए थे, इन्होंने नेशनल टीबी एलिमिनेशन प्रोग्राम रख दिया, लेकिन दवा नहीं पो-, प-, दे पाएँगे तो नाम बदलने से क्या होगा, एलिमिनेशन तो नहीं हो पाएगा। यही इस आर्टिकल में ऐसा बोला गया है कि, अ, ऐसा तो नाम तो रख दिया, लेकिन बहुत कठिन लग रहा है कि हम इसको एलिमिनेट कर पाएँगे by the 2025। So this is the, uh, ये scenario of the failure of the one of the programme. यहाँ पे आपको कभी क्रिटिसाइज करना हो तो आप ये भी कर, यहाँ पे ये पॉइंट्स आप ला सकते हैं जो मेडिसिन का अभी शॉर्टेज चल रहा है उसके लिए। Next important news again editorial से ही रिलेटेड है। यहाँ पे देखिए ये बात हो रही है कि कॉरिडोर ऑफ कोलकाताज बाईपास अर्बनिज्म। यहाँ पे कोलकाताज बाईपास अर्बनिज्म, हर अर्बन एरिया का नियर अबाउट वही है जो इश्यू आ रहा है कि वहाँ पे स्लम एरिया में दिक्कत है, कंजेशन है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो एक तरीके से प्रॉपर नहीं है, सैनिटेशन की फैसिलिटी नहीं है, ये कॉमन है। इस आर्टिकल में भी वही कहा जा रहा है कि कॉमन है ये चीज़ें। अब कोलकाता का ये स्पेसिफिक है। अब ये बोल रहे हैं कि जितने भी मेट्रोपॉलिटन सिटी है, सिटी है उनका अर्बनाइज कॉलोनियल, अ, एरा में स्टार्ट हुआ था, जो अंग्रेज थे उन्होंने स्टार्ट किया था, तो उनके एक प्रोसेस से इम्पैक्टेड है। दूसरा ग्रीन रिवोल्यूशन और तीसरा जो लिबरलाइजेशन 1990 के बाद स्टार्ट किया था, उसका तीनों का इम्पैक्ट है। इन्होंने बोला है कि इन तीनों का इम्पैक्ट जो है वो कहीं ना कहीं वो हमारे जो सिस्टम है, अर्बन स्पेस है, वो उतने प्रॉपर तरीके से उसको अलाइन नहीं किया है। तो कोलकाता का केस है, उन्होंने कहा कि दिक्कत बहुत हो रही है, कंजेशन है, हाइजीन नहीं है, सैनिटेशन नहीं है। तो ऐसे केस में उन्होंने कहा कि Salt Lake City within the Calcutta ही बनाते हैं। यहाँ पे कुछ इश्यू दिया है जो अर्बन एरिया में कॉमन है, water sanitation and slum along with the poverty, traffic and the governance issue जो कॉमन है हर सिटीज में है, यहाँ पे भी है। फिर यहाँ पे इन्होंने क्या करा कि बाईपास बनाना स्टार्ट किया, उस लाइन में अ, सोचा कि डेवलपमेंट करेंगे। हमने देखा है कि जहाँ पे भी रोड सड़क बनती है उसके किनारे किनारे ही डेवलपमेंट प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। और वहाँ पे इस कंडीशन में हमने देखा गया है कि उस रोड पे, बाईपास रोड पे जितने भी luxurious apartment, club, schools, hospital है वो शिफ्ट कर गए, क्योंकि उनके पास पैसा था कि जमीन खरीद के तुरंत उ-, वहाँ पे बिल्डिंग क्रिएट करें। अब ये करें तो इनको सर्विस देने के लिए वहीं पे जो स्लम एरिया भी थोड़े-थोड़े किनारे डेवलप हो गए, लेकिन ये जो एरिया बने वो इतने ज़्यादा हाई लेवल पे है इकोनॉमिकली कि इनको जो स्लम वाले हैं उनको ये आउटकास्ट के जैसे देखने लगे, और ऐसे में डिस्क्रिमिनेशन स्टार्ट हुआ और इनके और उनके बीच में एक रिफ्ट डिवाइड क्रिएट हो गया है। यही ये जो राइटर है वो यहाँ पे बात कर रहे हैं, और इसके कारण जो सोशल फ्रिक्शन है स्टार्ट हो जाता है कि वो उनको देखते हैं कि हमारे एक्सप्लॉयटेशन के कारण, कारण ये जो हाई राइज बिल्डिंग वाले हैं ये लोग हैं, और वो देखते हैं कि हमारा जो पॉल्यूशन होता है और जितनी भी इलीगल क्राइम है वो ये लोग करते हैं। तो एक तरीके से एक दूसरे के प्रति जो एक व्यू है, जो एक तरीके से, अ, एक तरीके का माइंडसेट है, वो एक नया प्रॉब्लम स्टार्ट किया है। तो उसको सोल्यूशन लाने के लिए राइटर कह रहे हैं कि गवर्नमेंट को एक नए तरीके से डेवलपमेंट पैराडाइम स्टार्ट करना पड़ेगा। This is all about from the this news analysis. अब जो टॉपिक किया उस पर हम कुछ क्वेश्चन करते हैं, और under the furious five session यहाँ पे हम पाँच छह क्वेश्चन करते हैं जो हमने टॉपिक अभी तक कवर किए हैं। Let's start with the first topic and the first question. Consider following statement about the United Nations Development Program. The first, it is the lead UN agency focused Exclusively on the climate action and environment protection. Second, it's partner with the government, civil society, private sector on the development initiative. यहाँ पे आंसर मैंने पहले ही दो दे रख के रखा है क्योंकि, uh, one is incorrect, second is, uh, second is correct. One क्यों इनकरेक्ट है? क्योंकि यहाँ पे कह रहे हैं कि exclusively focus on the exclusive on the climate action and the environment protection. हमने देखा था कि इसका नाम ही है डेवलपमेंट, मेन इसका एक्सक्लूसिव जो है फोकस है डेवलपमेंट पे है। तो ये जो है ये क्लाइमेट एक्शन और इसके लिए ऑलरेडी यूएनएफसीसी एंड यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम है, तो वो करेगा, ये नहीं करेगा, इसलिए ये गलत, ये सही। तो B is the correct answer. Question number 2, Which of the following is a key focus area for the United Nations Development Program? Promoting disarmament and nuclear pro-, non-proliferation, eradication, eradicating poverty and reducing inequality. Third, facilitating international trade negotiation. Select the answer using the code given below. A 1 only, 2 only, 3 only, 1 and 3. तो promoting disarmament and the nuclear non-proliferation, ऐसे केस में हमारे पास ऑलरेडी एक सेपरेट डिसआर्मामेंट कमीशन है, तो पहला तो गलत हो गया। Eradicating poverty and reducing inequality already हमने देखा था ये वाला केस है, तो ये सही है। फैसिलिटेटिंग इंटरनेशनल ट्रेड नेगोशिएशन, इसके लिए हमारे पास ऑलरेडी डब्ल्यूटीओ है, तो हम यहाँ पे क्यों करेंगे, तो ये गलत हो गया। तो जो केवल बचा 2, तो again B is the correct answer. Gudi Padwa celebrated as a traditional New Year festival is primarily associated with which of the following Indian state? Maharashtra, Tamil Nadu, West Bengal and Gujarat. तो यहाँ पे हमने देखा कि ये महाराष्ट्र से एसोसिएटेड है, थोड़ा बहुत गोवा एंड कर्नाटका के भी कुछ पार्ट में ये बनाया जाता है, और mainly it is associated with the new year and it is based on the lunisolar period जो कैलेंडर होता है उस पर ये बेस्ड है। Question number 4, Which of the following statement about the Higgs boson is correct? It is a type of electromagnetic radiation. B, it gives mass to the fundamental particles. C, it is responsible for the strong nuclear force. D, it's travel faster than speed of the light. तो speed of light से तो नहीं हो सकता क्योंकि इसके पास मास होता है और जिसके पास भी मास होगा वो लाइट से कम ही होगा और लाइट से ज़्यादा कुछ नहीं होता है। लाइट से ज़्यादा किसी की स्पीड अभी तक नहीं पाई गई है। It is a type of electromagnetic radiation नहीं, ये ऑलरेडी इसका खुद का हिग्स फील्ड है, ये अलग टाइप का ही खुद पार्टिकल है, very unique, nothing to do with the electromagnetic. इसमें हमारे लाइट होते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो वेव्स होते हैं, जैसे इंफ्रारेड वेव है वो सब आएंगे, विजिबल लाइट आएगी, ओके, तो ये सब आएगी, ये नहीं आएगा। It's gives mass to the fundamental article, यही तो मेन है। जब हिग्स फील्ड से इंटरेक्ट करते हैं तो उससे मास मिलता है, वही होता है। It's responsible for the strong nuclear force, nuclear force separate fundamental force है, ये खुद ही एक टाइप का फोर्स है, तो ये नहीं होगा।
Question number 5. Consider following statement about the Ugadi. It's marked the beginning of the Chaitra months according to the Hindu calendar. Ugadi Pachadi is the special dish prepared during the celebration, symbolize the different flavor. Which of the above statement is are correct? 1 only, 2 only, both 1 and 2, neither 1 not 2. तो यहाँ पे हमने देखा है कि it's mark the beginning of the Chaitra month. तो यहाँ पे ये करेक्ट था, ये मार्च अप्रैल के बीच का होता है, अभी चल रहा है वही। उगाड़ी पंचाड़ी जो इसका डिश है that is very famous. 6 तरीके का फ्लेवर होता है, उसमें सब कुछ होगा, sweet, salty, bitter and yes all other type of the sour और type of the this flavour will be there. तो दोनों सही हो गया, 1 and 2 both are correct. Last question, Ugadi celebration share similarity with which of the following festival? तो यहाँ पे हमने देखा है कि छठ पूजा, हमने देखा ये नहीं है, ओणम ये तो हार्वेस्टिंग है, बिहू अगेन ये एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, तो चेटी च-, चांद यही है, ये भी एक तरीके से न्यू ईयर सेलिब्रेशन है। And, uh, yes this is also symbolize the lunisolar period and under that, uh, this is celebrated. So here हम अपना जो सेशन है वो कंक्लूड करेंगे, क्योंकि हमने जितने भी रेलिवेंट टॉपिक है UPSC से या State PCS से हमने उसको कवर किया है। आप सभी लोगों को फिर से धन्यवाद ये सेशन ज्वाइन करने के लिए। ऑल द बेस्ट, जय हिंद।